और बचाएगे श्रमिक विश्वजीत कुमार वर्मा की पहली exclusive बातचीत आपको सुनाते हैं जिन्होंने सिलक्यारा सुरंग में फसे होने की अपनी 17 दिन की आप बीती सुनाई कैसा रहा आपका अंदर का जब आप फस गए थे तो क्या दिल में और दिमाग में चल रहा था दिल में और दिमाग में हम लोग को कुछ नहीं जैसे जो उपर से गिरा तो हम लोग को थोड़ा महसूस हुआ कि अब निकलने का परियास तो हम लोग का तो बंद हो गिया लेकिन धीरे धीरे हमारी नवजुगा इंडिरेरिंग लिमिटेट कमपनी जो है तो हमारी पर्यास में लगे रहे हर जगा से ब्यवस्था की गई ऑक्सीजन की ब्यवस्था खाना पीने की ब्यवस्था और बाहर से मसीन जो आई बाहर से मंगाए गए देश से अपना मसीन कुछ आए अस्टेलिया से भी कुछ आए और इंडिय आ अईडी आर एफ वह अरे आए वोग सब हमारे देश वासी pierws भारत वासी हो पूरा मेश्यों को परियास में निकालने की कोशिश किया और मुक्र मन्तरी हमारे उत्रा खंड का जो है वह हमारे परियास में लगे हम लोग को निकालने के लिए और हमारे जारखंड के भी चीफ मिनिस्टर भी आए और इधर परदानमंतिरी सब हर ब्यवस्था की गई है अच्छा खाना पीना कैसा पहुंच रहा था खाना पीना हम लोग का जो है शोग गिरने के बाद हम लोग को 10-15-20 घंटे थोड़ा परि दिन होने के बाद पीर बाहर से पाइट का एक जो विवस्था की गई उससे हम लोग खाना काजू किस्टिश बदाम रोटी चावल दाल जो भी मिला सही सलामत सब चीज कर्वार के गई अब परिवार से बात चीट हो रही है परिवार सब ठीक है थी बात में माइक लगाया едाए तो अब परिवार आपका यहाँ पर आ मेरा मेरा भाया अधेय आचाए कि दिवाली वाले दिन से आप वहाँ हैं वहां थे और अब कैसे हार आप मनाएंगे दिवाली झाल छट ठीक से ऐसार डिंग्याली छोगे मिलिए खोशा झाल झाल